स्वागत है स्टूडेंट्स फिर से हमारे चैनल पर। हम आपके लिए आगे की कार्यपुस्तिका यानी आगे की कार्यपत्रक प्रवाह हिंदी कार्यपुस्तिका के कार्यपत्रक नंबर 27 और 28 लेकर आए हैं। इससे पहले हमने कार्यपत्रक 26 तक कर चुके हैं और अपने चैनल पर डाल चुके हैं। आज हम देखने वाले हैं कार्यपत्रक नंबर 27। कार्यपत्रक नंबर 27 में दक्षता दे रखी है व्यावहारिक व्याकरण में क्रिया शब्दों का सही प्रयोग और सही तरीके से कर पाना। निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया संबंधी अशुद्धियाँ हैं, उन्हें ठीक करके वाक्य दोबारा लिखिए। वाक्य यहाँ दिया हुआ है, आइए खाना खा लो। तो हम इसको सही वाक्य कर देंगे, आइए खाना खा लीजिए। दूसरा वाक्य है, मैं आज पढ़ने नहीं आएगा। तो हम इसको सही करके लिखेंगे, मैं आज पढ़ने नहीं आऊँगा। आएगा की जगह आऊँगा, क्योंकि यहाँ मैं का प्रयोग किया है तो मैं के साथ में आऊँगा शब्द आएगा। मैंने, तीसरा वाक्य है, यह मैंने करा है, तो ये गलत है, यहाँ लिखेंगे हम यह मैंने किया है। अगला है, मीनल ने वह बात सुना था। सही वाक्य होगा, मीनल ने वह बात सुनी थी। अगला वाक्य है, कोमल ने गाना गाई। सही वाक्य होगा, कोमल ने गाना गाया। तो इस तरह से हमने ये क्रिया संबंधी जो शब्द हैं वो सही कर लीजिए। खा लो की जगह खा लीजिए, नहीं आएगा की जगह आऊँगा, और करा है की जगह क्रिया किया, और सुना था की जगह सुनी थी, और गाई की जगह गाया। अब देखते हैं प्रश्न नंबर दो, नीचे दिए गए वाक्यों में क्रिया शब्दों पर गोला लगाइए और क्रिया लिखिए। पहला वाक्य दिया हुआ है, आज भूख के मारे प्राण निकल रहे हैं। तो यहाँ पहले से ही गोला लगा हुआ है निकल पे, और निकलने को जो क्रिया के रूप में लिखा है तो निकलना लिख दिया यहाँ। अगला वाक्य है, हम आपको अच्छी चीज़ खिलाएंगे। यहाँ खिलाएंगे पे हम गोला कर देंगे और इसकी क्रिया शब्द लिखेंगे खिलाना। हम लोग लोमड़ी को मज़ा चखाएंगे, चखाएंगे पे गोला कर देंगे और यहाँ लिखेंगे चखाना। कुएं में झांक कर देखिए, देखिए पर गोला कर दिया, ये क्रिया शब्द है, और यहाँ लिख देंगे देखना। अशोक नदी में तैर रहा है, तैर पे गोला लगा के यहाँ लिख देंगे क्रिया शब्द को तैरना। दीपिका सुबह से खेल रही है, खेल का हो जाएगा खेलना। प्रश्न नंबर तीन है, नीचे दिए गए शब्दों का खाली स्थान में सही प्रयोग करके वाक्य को पूरा कीजिए। अध्यापक बच्चों को पढ़ा रहे हैं।
तो यहाँ पर पढ़ाना दिया हुआ था, उससे इस वाक्य को पूरा किया है और यहाँ लिख दिया है, पहले से लिखा हुआ है किताब में आपकी में, कार्यपुस्तिका में, अध्यापक बच्चों को पढ़ा रहे हैं। सेकंड है दादाजी की कहानी, आगे खाली जगह दी हुई है और यहाँ दिया हुआ है सुनना। तो हमको सुनना से इस वाक्य को पूरा करना है। तो मैंने लिखा है, दादाजी की कहानी सुनने को सब बैठ गए। अगला वाक्य है, रवि ने खाना और आगे खाली जगह है और यहाँ दिया हुआ है पकाना। तो हमने लिखा है, रवि ने खाना पकाया था। अगला वाक्य है, पुत्र ने पिता को पत्र लिखा है। इसको हमने लिखा है, लिखना यहाँ दिया हुआ है तो हमने इसका प्रयोग करते हुए लिखा है, पुत्र ने पिता को पत्र लिखा है। प्रधानाचार्य ने भाषण देना देना को यहाँ दिया, प्रधानाचार्य ने भाषण दिया। तुम घर कब, आगे खाली जगह है, जाना को हमने बदल दिया है जाओगे, तुम घर कब जाओगे। तो इस तरह से हमने इनको वाक्यों को पूरा कर दिया है और इसी के साथ ही हमारा कार्यपत्रक नंबर 27 कंप्लीट होता है। अब हम देखेंगे कार्यपत्रक नंबर 28। इस कार्यपत्रक में दक्षता है व्यावहारिक व्याकरण, वाक्यों में क्रिया विशेषण को पढ़कर समझना और लिखना। प्रश्न नंबर एक है, दिए गए वाक्यों की क्रियाओं के लिए विशेषण लिखकर वाक्य को दोबारा लिखिए। पहला वाक्य दे रखा है, बच्चा दूध पीता है। तो इसमें हम विशेषता बताते हुए यानी विशेषण को लिख करके दोबारा लिखा है हमने। तो विशेषण शब्द हमने यहाँ लिखा है मीठा, बच्चा मीठा दूध पीता है। गाय घास चरती है, तो हमने घास की विशेषता लिख दी है हरी, गाय हरी घास चरती है। वह गाता है, तो हमने यहाँ विशेषता लिखते विशेषण शब्द का प्रयोग किया है, वह बहुत सुरीला गाता है। नदी बहती है, नदी तेज बहती है, तो तेज यहाँ विशेषण शब्द है। इस तरह से हमने इन वाक्यों को विशेषण शब्द का प्रयोग करके दोबारा लिख दिया है। प्रश्न नंबर दो है, दिए गए क्रिया शब्दों से वाक्य बनाइए। गाती, पहला क्रिया शब्द दे रखा है गाती। कोयल सुरीला गाती है, यहाँ वाक्य पहले से बना हुआ है। दूसरा है उठता, तो हम वाक्य बना देंगे राजू प्रातः जल्दी उठता है। तीसरा है हंस, रीटा जोर से हंस रही थी। अगला है लिखा, रवि ने गाय पर निबंध लिखा है। अगला है देखता, बंटी प्रतिदिन शाम को टीवी देखता है। तो इस तरह से हमने क्रिया शब्दों से वाक्य बना लिए हैं। अब प्रश्न नंबर तीन देखते हैं।
प्रश्न नंबर तीन है, क्रिया विशेषण को छांटिए। यहाँ पर एक सारणी दी हुई है जिसमें वाक्य, क्रिया विशेषण और क्रिया। जैसे कि उदाहरण दिया हुआ है, बादल जोर से गरज रहा है, तो यहाँ क्रिया विशेषण है जोर से और क्रिया हो रही है यहाँ गरज रहा है, तो गरज रहा को हमने क्रिया के नीचे यहाँ लिख दिया है, ये पहले से लिखा हुआ है। तुम कहाँ जा रहे हो, तो यहाँ क्रिया विशेषण है कहाँ और जा रहे हो है क्रिया, तो क्रिया के नीचे हमने जा रहे हो लिख दिया। चोर चुपके से भाग गया, यहाँ क्रिया विशेषण है चुपके से, यहाँ लिख देंगे भाग गया क्रिया है इसलिए क्रिया के नीचे लिख देंगे। वह खिलखिलाकर हंस दिया, खिलखिलाकर क्रिया विशेषण है और हंस दिया क्रिया है। तो इस तरह से प्रश्न नंबर तीन भी हमारा कंप्लीट होता है। आप देखते हैं प्रश्न नंबर चार। अकर्मक क्रिया में कर्म नहीं होता है जैसे लड़का पढ़ता है। सकर्मक क्रिया में कर्म होता है जैसे लड़का पुस्तक पढ़ता है, यानी क्या पढ़ रहा है हमें पता होना चाहिए। नीचे दिए गए इन वाक्यों को पढ़कर उनके सामने अकर्मक या सकर्मक लिखिए। ऋचा चित्र बना रही है, तो चित्र बना रही है पता चल रहा है क्या बना रही है, सकर्मक क्रिया है। मनु पानी भरता है, तो मनु क्या भर रहा है, पानी, तो ये भी सकर्मक क्रिया है। नवीन दौड़ता है, तो दौड़ता है किस लिए दौड़ता है, कहाँ दौड़ता है पता नहीं चल रहा, इसलिए ये अकर्मक क्रिया है। मैं गाता हूँ, ये भी अकर्मक क्रिया है। चिड़िया उड़ रही है, कहाँ उड़ रही है, कैसे उड़ रही है, तो पता नहीं चल रहा, इसलिए ये भी अकर्मक वाक्य है। तो इस तरह से हमारा ये प्रश्न नंबर चार के कंप्लीट होते ही कार्यपत्रक नंबर 28 भी कंप्लीट हो जाता है। तो बच्चों, हमने इस वीडियो में 27 और 28 कार्यपत्रक, दो कार्यपत्रक देखे हैं। आगे के कार्यपत्रकों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और वीडियो को पसंद आने पर लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट लिखकर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।